जय हिंद, नमस्कार, स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल stand BPSC में। दोस्तों, एक मैं फिर से अपडेट लेकर आ चुका हूं और वीडियो आपको देखने की ज़रूरत है, क्योंकि देखिए कोर्ट रिजर्व जो किया है केस, ठीक है, कोर्ट रिजर्व किया है तो एक वीडियो देखे कुछ लोग का कि आ, मेरे पास किसी ने लिंक शेयर किया था तो वो वीडियो मैंने देखा, तो उस वीडियो में साफ तौर पर बोला जा रहा है क्या कि संविदा वाला का मतलब जो कंटेक्ट बेसिस है वो जीत हो गया। मतलब कहाँ कैसा है, मतलब ऐसा कहीं लिखित मिला है क्या आपको कि आप ऐसे बोल रहे हैं कि हाँ कॉन्टैक्ट बेसिस वालों का जीत हो गया, बहुत वर्षों बाद ऐतिहासिक फैसला को जज साहब ने वो कर दिया, फिर से बरकरार कर दिया। ये मतलब क्या रूमर ह्यूमर फैलाया जा रहा है यार, रूमर इस तरह का न फैलाइए, ठीक है। जजमेंट को रिजर्व करते हुए जज साहब एग्जाम का पीके साहिब बात की है, ठीक ना, बार बार एक से अधिक केस वहां पर लगे थे और उस जजमेंट में एक ही नहीं लगभग जितने भी 10 से 12 एग्जाम बेसिस वालों के समर्थन में एग्जाम का एग्जाम का बहस चल रहा था, तो इसी को मद्देनजर रखते हुए लंबा प्रोसेस चला। और इस बार देखिएगा जो एग्जाम दिया है वो तो घर मतलब ऐसे ही नहीं आए हैं लोग, एग्जाम देकर आए हैं। और आपको ही मालूम है कि जो कॉन्टैक्ट बेसिस वाले हैं कोरोना काल में जो एक और बहाली निकला हुआ था शायद 2020-21 के आसपास, उसमें भी वो लोग भी एग्जाम देकर ही आए हैं, तो वहाँ भी एग्जाम का ही बात चला था दोस्तों, और यहाँ भी एग्जाम का, ठीक है। तो एग्जाम का बात हो रहा है और कोर्ट इसलिए इसको रिजर्व किया है ताकि इस बार अच्छा से संशोधन कर कर और एग्जाम जो पास किए हैं उनके हाथ में ये ज्वाइनिंग लेटर मिलने के बाकी है। तो इसी कगार में मुझे लगता है कि 10 से 12 दिनों के अंदर इसका कोर्ट से फैसला आ जाएगा, ठीक है। और फैसला आ जाएगा तो हो सकता है नेक्स्ट वीक या चुनावी प्रक्रिया को लेकर थोड़ा लेट हो, नहीं तो अगले महीने आपका ज्वाइनिंग लेटर भी मिल जाएगा। लेकिन हाँ, कुछ कॉन्टैक्ट बेसिस वालों का भी इसमें सम्मिलित करेगा और जो क्वालिफाई है आठ हज़ार आठ हज़ार जो सात सौ इक्यानवे है उसमें कॉन्टैक्ट बेसिस वाले भी क्वालिफाई हैं, ऐसा नहीं है। तो दोनों को सम्मिलित कर कर जो लोग मार्क्स बेसिस, कुछ ऐसे कैंडिडेट हैं जिनका मार्क्स भी अच्छा है और एग्जाम भी क्वालिफाई कर गए हैं, तो उनका तो दोनों तरफ से है। लेकिन अब देखिए, हम इतना उम्मीद के साथ ये बोल सकते हैं कि कॉन्टैक्ट बेसिस वालों का भी पक्ष मजबूत है और सीबीटी क्वालिफाई का भी मजबूत है। अभी कहना कहीं से भी उचित नहीं होगा हंड्रेड परसेंट कि कॉन्टैक्ट बेसिस का ही होगा, ठीक है, चूँकि रिजर्व केस है, ठीक है ना, कोर्ट इसको रिजर्व कर लिया है, तो जब भी रिजर्व होता है तो उसमें नई संशोधन प्रक्रिया होता है। प्रीवियस ईयर का जितना आप पिछले साल का भी केस उठाकर देखिए, चाहे और भी एम बी बी एस से रिलेटेड जो बी एम एस का भी एक केस हुआ था मेडिकल से रिलेटेड, उसमें देखिए उसको भी केस को रिजर्व किया गया था 2007-8 के पास, तो उसमें भी संशोधन हुए, संशोधन हुए ना, उस पर मेरिट की बात चल रहा था और कुछ लोगों ने एग्जाम दिया था तो उसमें भी जजमेंट बदल दिया गया ना। तो ये जरूरी नहीं है कि इसमें जो जजमेंट 2018 नियमावली के बाद चल रहा है तो वही रहेगा, इसमें भी बदलाव होगा। आंकड़े के मुताबिक जो कल बहस हुआ था, 3 घंटे बहस हुआ है, ठीक। और उस बहस में ऐसा नहीं है कि आप ऐसे बोल सकते हैं कि कॉन्टैक्ट बेसिस का जो एडवोकेट है वो उनका एक तरफा पक्ष रहा। आपने सीबीटी क्वालिफाई का नहीं देखा कि उनके तरफ से जो पीके शाही जो सभी एलपीए का वो नेतृत्व कर रहे थे उसमें उन्होंने कितना अच्छा पक्ष रखा। तीन घंटे बहस क्यों चला? आपने कब, आप ऐसे ही चल गया तीन घंटे बहस। अरे तीन घंटे बहस जब जो कॉन्टेक्ट बेसिस है, जो कॉन्टेक्ट बेसिस के जो एडवोकेट है उनका जो भी प्रस्ताव आ रहा था उसी प्रस्ताव को काटने के लिए तो सीबीटी क्वालिफाई के एडवोकेट बोल रहे थे, ऐसे ही बहस चल गया। अरे बहस में दोनों तरफ से बहस हुआ, उनके तरफ से पॉइंट आ रहे थे, उस पॉइंट को काटने के लिए, उनके प्रस्ताव को जवाब देने के लिए, जवाबदेही को बरकरार रखने के लिए पीके शाही उनके तरफ से ये सब बोला जा रहा था, तभी ना ये लंबा पीरियड चला, कोर्ट का बहस ज़्यादा चला। नहीं तो क्या लगता है कि आपको आधे घंटे बाकी दिन और के मुताबिक मतलब दस मिनट, पंद्रह मिनट, बीस मिनट ऐसे ही बहस चलते थे मिनिमम जितने भी जो एलपीए हुए थे उस उसके मुताबिक। लेकिन कल जो अठारह अप्रैल में बहस हुआ उसमें एक तरफा कहाँ से हो गया? आप किसी को एक तरफा नहीं बोल सकते हैं। यहाँ तक अभी भी सीबीटी क्वालिफाई का अगर देखें जो रूल अकॉर्डिंग का है वो सिक्सटी परसेंट सिक्सटी फोर्टी का टारगेट अभी है, ठीक है। सीबीटी क्वालिफाई का सीबी सिक्सटी परसेंट वो लोग ऊपर है, उनका अभी एविडेंस और जो साक्ष्य जो उनके एडवोकेट जो भी पक्ष रखा उनसे अभी तो लेवल में ही है लोग सीबीटी क्वालिफाई। अब देखिए ऐसे थोड़े रूल के मुताबिक ही देखिए, रूल गाइडलाइन और कानूनी एक्ट के तहत या बात कीजिए ना तो उसमें भी देखिए कहाँ पीछे, चूंकि हाई कोर्ट भी आप जितना भी बहसबाजी चला और दिन को लटकाने के लेकर और लंबा प्रोसेस को लेकर सभी डेट पर डेट ले रहे थे, उसी एलपीओ को मद्देनजर रखते हुए मर्ज कर कर सभी की बात को सुन लिया गया। अब इसलिए कोर्ट ने इसे रिजर्व रखा कि अब कोई भी किसी की बातों को दायरे दायरे मीनार करते हुए नहीं सुना जाएगा, यानी जो भी फैसला होगा, जो भी एलपीए हैं वो सारे उनके पक्ष, कॉन्टेक्ट बेसिस वालों का भी पक्ष और सीबीटी क्वालिफाई वालों का भी पक्ष दोनों तरफ से सुन लिया गया है। और जिनके एविडेंस, जो एविडेंस कॉन्टेक्ट बेसिस वालों के तरफ से रखा गया है, जो एविडेंस सीबीटी क्वालिफाई वालों के तरफ से रखा गया है, उस दोनों एविडेंस को मद्देनजर रखते हुए जज साहब इस कोर्ट केस को रिजर्व किए हैं। और आपको मैंने कल एक वीडियो में बताया था कि देखिए ये रिजर्व रखा जाता है इसलिए कि जब क्या बोलते हैं कि ज़्यादा केसेस हो जाते हैं, ज़्यादा सुनवाई होने लगते हैं, तो इन सारी चीज़ों को जज साहब ये संवैधानिक सीआरपीसी और आईपीसी के तहत ही जज साहब के पास ये अधिकार है कि वो क्या करेंगे, जजमेंट को लिख कर, और लिखने में आपको मालूम है कि समय लगता है और इसका प्रोसेस होता है अधिकतम साठ छः महीना, ठीक है, यानी छः महीना 120 से 25 दिन का ये लगभग इसका समय लगता है अधिकतम, मिनिमम इसका 10 से 15 दिन, एक से दो हफ्ता समय लगता है, चार से पाँच दिन नहीं लगते हैं, यानी 10 दिन मानकर चलिए, 10 से 15 दिन, एक एक हफ्ते के अंदर भी आप रिजल्ट इसका नहीं आएगा, यानी फर्स्ट वीक और सेकेंड वीक के बीच में ही जज साहब लिखित आधार पर पहले फैसला सुनाएंगे और जो भी पक्ष के एडवोकेट हैं, जो भी एलपीए के जो नेतृत्व करता है, जिनके भी एडवोकेट हैं, पिटिशनर हैं उनके उनके पास कॉपी पहुंच जाएगा जजमेंट का, ठीक है। लेकिन हाँ, जजमेंट अभी ये कहना कहीं से भी उचित नहीं होगा कि संविदा वाले के पक्ष में चला गया, 2018 नियमावली के तहत फैसला कहाँ सुना दिया, अभी कहाँ मतलब कौन कहाँ सुना दिया, ये सब क्या मतलब रूमर इस तरह का है, किसी को ये सब बात बोलने से बहुत बुरा भी लग सकता है। जजमेंट तो आएगा ही, लेकिन ऐसा बोलकर किसी को थोड़ा सा हॉट करना ये कहीं से भी उचित नहीं है। और जजमेंट जो भी होगा अच्छा ही होगा, और इस बार जो भी होगा, चूँकि आपको मालूम होना चाहिए कि जजमेंट को रिजर्व करते हुए जज साहब एग्जाम का पीके साहिब बात की है, ठीक ना, बार बार एक से अधिक केस वहाँ पर लगे थे और उस जजमेंट में एक ही नहीं, लगभग जितने भी 10 से 12 एग्जाम बेसिस वालों के समर्थन में एग्जाम का एग्जाम का बहस चल रहा था, तो इसी को मद्देनजर रखते हुए लंबा प्रोसेस चला। और इस बार देखिएगा जो एग्जाम दिया है वो तो घर मतलब ऐसे ही नहीं आए हैं लोग, एग्जाम देकर आए हैं। और आपको ही मालूम है कि जो कॉन्टैक्ट बेसिस वाले हैं, कोरोना काल में जो एक और बहाली निकला हुआ था शायद 2020-21 के आसपास, उसमें भी वो लोग भी एग्जाम देकर ही आए हैं, तो वहाँ भी एग्जाम का ही बात चला था दोस्तों, और यहाँ भी एग्जाम का, ठीक है। तो एग्जाम का बात हो रहा है और कोर्ट इसलिए इसको रिजर्व किया है ताकि इस बार अच्छा से संशोधन कर कर और एग्जाम जो पास किए हैं उनके हाथ में ये ज्वाइनिंग लेटर मिलने के बाकी है। तो इसी कगार में मुझे लगता है कि 10 से 12 दिन के अंदर इसका कोर्ट से फैसला आ जाएगा, ठीक है। और फैसला आ जाएगा तो हो सकता है नेक्स्ट वीक या चुनावी प्रक्रिया को लेकर थोड़ा लेट हो, नहीं तो अगले महीने आपका ज्वाइनिंग लेटर भी मिल जाएगा। लेकिन हाँ, कुछ कॉन्टैक्ट बेसिस वालों का भी इसमें सम्मिलित करेगा और जो क्वालिफाई है आठ हज़ार आठ हज़ार जो सात सौ इक्यानवे है उसमें कॉन्टैक्ट बेसिस वाले भी क्वालिफाई हैं, ऐसा नहीं है। तो दोनों को सम्मिलित कर कर जो लोग मार्क्स बेसिस, कुछ ऐसे कैंडिडेट हैं जिनका मार्क्स भी अच्छा है और एग्जाम भी क्वालिफाई कर गए हैं, तो उनका तो दोनों तरफ से है। लेकिन अब देखिए, हम इतना उम्मीद के साथ ये बोल सकते हैं कि कॉन्टैक्ट बेसिस वालों का भी पक्ष मजबूत है और सीबीटी क्वालिफाई का भी मजबूत है। अभी कहना कहीं से भी उचित नहीं होगा हंड्रेड परसेंट कि कॉन्टैक्ट बेसिस का ही होगा, ठीक है, चूँकि रिजर्व केस है, ठीक है ना, कोर्ट इसको रिजर्व कर लिया है, तो जब भी रिजर्व होता है तो उसमें नई संशोधन प्रक्रिया होता है। प्रीवियस ईयर का जितना आप पिछले साल का भी केस उठा कर देखिए, चाहे और भी एम बी बी एस से रिलेटेड जो बी एम एस का भी एक केस हुआ था मेडिकल से रिलेटेड, उसमें देखिए उसको भी केस को रिजर्व किया गया था 2007-8 के पास, तो उसमें भी संशोधन हुए, संशोधन हुए ना, उस पर मेरिट के बाद चल रहा था और कुछ लोगों ने एग्जाम दिया था तो उसमें भी जजमेंट बदल दिया गया ना। तो ये जरूरी नहीं है कि इसमें जो जजमेंट 2018 नियमावली के बाद चल रहा है तो वही रहेगा, इसमें भी बदलाव होगा, चेंज होगा और होने की संभावना है।
ठीक है, तो यही था, इंतज़ार कीजिए लोग जज साहब के फैसला का, जो भी होगा फैसला सर्वमान होता है। हाई कोर्ट के नीचे ही सब चीज़ होता है, हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट सर्वमान है और सभी के बातों को मानना पड़ेगा। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care, bye bye.